क्या आप यकीन करेंगे कि 20 लाख पुलिस वालों की एक टीम ने 34 साल तक एक मामले की जाँच की, जिसमें लगभग 21,280 सस्पेक्ट्स, 40,116 लोगों के फिंगरप्रिंट लिए गए, 570 लोगों के डीएनए सैंपल लिए गए और 180 लोगों के हेयर सैंपल लिए गए। इस दौरान कई पुलिस अधिकारी रिटायर्ड भी हो गए, लेकिन इसके बावजूद उत्तर कोरिया की पूरी पुलिस हिस्ट्री में इसका पेचीदा केस कोई दूसरा नहीं रहा। हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा दोस्तों। आज हम लेकर आए हैं एक ऐसे आदमी की कहानी जिसने पूरे देश की पुलिस को हैरान कर रखा था, जनता को परेशान कर रखा था। चलिए आपको लिए चलते हैं हम आपको South Korea, और वो भी आज से चौंतीस साल पहले, जब ये मामला वहाँ के अखबारों की और मीडिया की सुर्खियाँ बना। इस मामले की जाँच चल रही थी। इस मामले की जाँच के लिए एक एक दिन में हज़ारों पुलिस वाले सड़कों पर उतार दिए जाते थे। South Korea के इतिहास में इतनी लंबी जाँच और इस जाँच में इतनी बड़ी टीम पहले किसी दूसरे केस में कॉल नहीं की गई। ये केस ही कुछ ऐसा था कि इसे लेकर वहाँ के लोगों में उस समय ऐसा ज़बरदस्त गुस्सा था। South Korea के योंग टाविंस में होस योंग नाम की जगह है। यहीं से सन 1980 के दशक में इस घटनाक्रम की शुरुआत होती है। 15 सितंबर साल 1986 में इकहत्तर साल की महिला लीवॉन अचानक गायब हो गई। गुम होने के चार दिन बाद उस महिला की लाश मिली। महिला को गला घोट के मारा गया और उसके मुँह में उसका ही ब्रा ठूंस दिया गया था। साथ ही उसके साथ रेप भी किया गया था। बताया जाता है कि वो महिला अपनी बेटी को छोड़ने के लिए गई थी और फिर वो नहीं लौटी। ये अपनी तरह का पहला मामला था, इसीलिए पुलिस ने इसे इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया। इसके ठीक एक महीने बाद एक ऐसा ही मामला पुलिस की जानकारी में आया। 20 अक्टूबर 1986 को एक 25 साल की नौजवान लड़की की लाश मिलती है। पारछू नाम की ये लड़की बीते तीन दिन से गायब थी। जब इसकी लाश मिली तो इसके भी अंडरगारमेंट्स इसके मुँह में ठूंसे हुए थे, गले पर निशान थे, यानी कि गला घोट कर मारा गया और रेप की पुष्टि भी हुई, यानी इसके साथ भी रेप किया गया। इसके लगभग दो महीने बाद 12 दिसंबर 1986 को 25 साल की एक और लड़की गुआंग जू की भी लाश मिली, जिसकी कंडीशन पहले मिली लाशों से मिलती जुलती थी। लेकिन ये सिलसिला इसके बाद रुका नहीं। लगातार चौदह कत्ल हो गए। कत्ल करने वाले का तरीका बिल्कुल एक जैसा था। लड़कियों के अंडरगारमेंट इनके मुँह में ठुसे हुए थे, गला घोट कर मारा जाता था और उनके साथ रेप की पुष्टि होती थी। इन महिलाओं में चौदह साल की लड़की से लेकर इकहत्तर साल की महिलाएँ शामिल थी। अब तो समाज में डर बैठ गया था। महिलाएँ घर से निकलने से डरने लगी थी। पुलिस पर इन्वेस्टिगेशन करके कातिल को जल्द से जल्द पकड़ने का दबाव भी बन गया था। पुलिस ने डेटा कलेक्ट किया और उसके अनुसार जो फैक्ट सामने आए वो कुछ इस तरीके के थे। होसियोंग के छह किलोमीटर के दायरे में ये सभी कत्ल हुए। सभी घटनाओं का टाइम शाम सात बजे से रात ग्यारह बजे के बीच का था। केवल पहला कत्ल शाम को छह बजे हुआ था। इसके बाद ये हत्याएँ तभी हुई जब बारिश हो रही थी और एक अजीब इत्तेफाक ये था कि उस समय सभी फीमेल विक्टिम्स ने लाल रंग के कपड़े पहन रखे थे। इन तमाम बातों से पब्लिक में ये मैसेज गया कि लाल रंग के कपड़े पहनकर अगर कोई लड़की बारिश में निकलती है और उस कातिल की नज़र इस पर पड़ जाती है तो वो रेप करके उसकी हत्या कर देता है।
South Korea की पुलिस ने अपने सभी फीमेल ऑफिसर्स को लाल कपड़े पहनकर सड़कों पर उतार दिया ताकि कातिल की नज़र उन पर पड़े और वो उन पर हमला कर सके। लेकिन लाल कपड़े पहनकर ये महिलाएँ केवल भटकती रही, किसी पर भी हमला नहीं हुआ। पूरे छह किलोमीटर का एरिया पुलिस और उसकी टीम ने कवर किया हुआ था। ये पुलिस वाले सादी वर्दी में थे अलग अलग लोगों की दुकानदार था, कोई कुछ और कोई कुछ बना था। सभी को कातिल का इंतज़ार था, क्योंकि पुलिस का सोचना यह था कि जो कातिल है वो इस छह किलोमीटर के एरिया का ही है और वो इसी एरिया में वारदात को अंजाम देगा। लेकिन कातिल ने पुलिस की तमाम तैयारियों को ठेंगा दिखा दिया और उसने अगला कत्ल छह किलोमीटर के दायरे से बाहर किया। एक बार फिर पुलिस की तैयारी पर सवाल खड़े हुए। पुलिस ने सभी मामलों की तैयारी बड़ी अच्छे से की थी और हर चीज़ के सैंपल को संभाल कर रखा ताकि जाँच में आगे काम आ सके। और उस समय तक फॉरेंसिक साइंस आज की तरह डेवलप नहीं था। डीएनए सैंपलिंग भी बहुत कम हुआ करते थे। अब पुलिस इस मामले में 22 साल के एक लड़के युंगसु युन को गिरफ़्तार करती है। ये गिरफ्तारी 27 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को की जाती है। इस लड़के के बाल कलेक्ट करती है और इस सैंपल को लैब में टेस्टिंग के लिए भेजती है। इन तमाम हत्याओं में आठवें नंबर पर जिस लड़के की हत्या हुई थी उसके सैंपल से इस लड़के के बालों के सैंपल मैच हो जाते हैं। लैब की रिपोर्ट के मुताबिक लड़के के बालों का सैंपल केवल 40 परसेंट ही मैच हुआ, जो सही और गलत दोनों हो सकता था। लेकिन पुलिस ने इस लड़के को गिरफ़्तार किया और गिरफ़्तार करने के बाद टॉर्चर किया। फिर एक स्टेटमेंट जारी की कि इसने अपना गुनाह कबूल कर लिया है। इसे अदालत में पेश किया गया। अदालत ने चार्जशीट देखी और इसे उम्र कैद की सजा सुना दी, जिसमें उसने ये प्रावधान भी दिया कि यदि इन 20 सालों के दौरान इसके चाल चलन अच्छे रहते हैं तो 20 साल सजा काटने के बाद ये पैरोल का हकदार हो जाएगा। युन ने इस सजा के खिलाफ ऊपर की अदालत में अपील की, लेकिन इसकी बात नहीं सुनी गई। वहाँ से भी इसे सजा बरकरार हुई। साल उन्नीस सौ नवासी में ये जेल गया और उसके बाद 19 साल और 6 महीने बाद ये जेल से बाहर निकला। सीरियल किलिंग के इन तमाम मामलों में उनको सजा होने के बाद भी पुलिस अंदर अंदर अपने इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। ये जानने की कोशिश कर रही थी कि क्या सच में यून ने ही इतने कत्ल किए हैं। खासतौर से होस योंग की पुलिस इस बात पर भरोसा नहीं कर पा रही थी कि इसी लड़के ने सारे कत्ल किए हैं। दक्षिण कोरिया में एक नियम यह भी है कि अगर किसी मामले में पुलिस 15 साल तक चार्जशीट पेश नहीं कर पाती है तो उस मामले को अपने आप खत्म माना जाएगा। फिर भले ही उस मामले को सुलझा लिया जाए, वो मामला दोबारा नहीं चलाया जाएगा। साल 2009 में यून बाहर आ चुका था। इस समय तक डीएनए और फॉरेंसिक साइंस ने भी काफ़ी तरक्की कर ली थी। इस मामले पर जिन अफसरों ने अपनी यंग एज में काम किया था, वो अब सीनियर हो चुके थे। कुछ रिटायर हो गए थे। एक इत्तेफाक ये भी था कि साल उन्नीस सौ चौरानवे के बाद से लेकर अब तक दोबारा वैसी कोई वारदात नहीं हुई। यानी इस मामले में लगभग चौदह ही कत्ल हुए थे। इसके बाद मामला शांत हो गया। South Korea में इस मामले को स्पेशली पुलिस वालों को स्टडी के तौर पर भी पढ़ाया जाता था, जिसमें इतनी सारी फोर्स लगी। एक पुलिस अफसर अब भी इस मामले पर अभी भी काम कर रहा था। उसने पूरे डीएनए सैंपल लिए। मामले की जाँच पड़ताल आगे बढ़ने लगी। इसी दौरान उसे एक और जानकारी मिली ली चून उनके बारे में। इसके बारे में ये पता लगा कि ये मिलिट्री सेवा में रहा है। सेवाकाल पूरा होने के बाद जब ये बाहर निकला तो एक कंस्ट्रक्शन कंपनी में काम करने लगा, जिस दौरान रेप की घटनाएँ हो रही थी। उसी दौरान 26 सितंबर साल उन्नीस को एक घर में डकैती होती है और डकैती के दौरान एक व्यक्ति को पकड़ा जाता है। ये व्यक्ति ली चुन था। पुलिस आती है, इसे पकड़ती है और अदालत में पेश करती है, जहाँ से इसे डेढ़ साल की सजा होती है। इस सजा के खिलाफ ली अपील करता है और ऊपर की अदालत से इसे छोड़ दिया जाता है, यानी 1990 में ही ली रिहा हो जाता है। आर्मी से आने के बाद इसकी शादी भी होती है और इसका एक बेटा भी रहता है, लेकिन उसकी जेल यात्रा की वजह से उसकी पत्नी ने उसे छोड़ दिया। पत्नी से अलग रहकर वो छोटे मोटे काम कर रहा था और इस घटना के लगभग तीन साल बाद दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में उसकी साली उससे मिलती है। उसे वो अपने साथ ले जाता है, जहाँ ड्रग्स देकर उसे अपनी हवस का शिकार बनाता है। जब विरोध करती है तो वो उसे जान से मार देता है। जब उसकी साली घर नहीं पहुँची तो फिर उसकी तलाश शुरू हुई। इसके बाद ली अपने ससुर के साथ मिलकर साली को ढूँढने का नाटक करता है। 18 जनवरी को पुलिस कोली पर शक होता है और वो उसे गिरफ़्तार करके जब उससे पूछताछ करती है तो अपना जुर्म कबूल कर लेता है। नीचे की अदालत ने उसे उन्नीस सौ चौरानवे में मौत की सजा सुनाई और ऊपर की अदालत में जब इसने अपील की तो उसे उन्नीस सौ पचानवे में उम्र कैद की सजा में बदल दिया गया। साथ ही ये भी कहा गया कि अगर इस 20 साल के दौरान इसका चाल चलन अच्छा रहा तो ये पैरोल पर बाहर आ सकता है। इसके बाद साल 2019 आया, लगभग 24 साल हो गए ली पैरोल का हकदार हो गया था। इस बीच एक पुलिस ऑफिसर इस मामले की लगातार जाँच कर रहा था। उसने चौथी लड़की के सैंपल को जब जेल में बंद सभी रेपिस्ट के डीएनए से मैच किया तो उनमें से ली का डीएनए इस चौथे कत्ल वाली लड़की के सैंपल से मैच कर गया। इसके बाद जब उसने आगे के सभी सैंपल को मैच करना चाहा तो सभी के सैंपल ली के डीएनए से मैच करते चले गए। इस मामले में बड़ा उलटफेर था। उस समय ली बुसान की जेल में था। ये जेल दक्षिण कोरिया के दक्षिणी हिस्से में मौजूद थी। वो पुलिस ऑफिसर ली से लगभग नौ बार मुलाकात करने के लिए गया। शुरू के चार महीने में ली ने अपने सभी गुनाहों से इनकार किया, लेकिन उसके बाद फिर उसने कन्फेस कर लिया कि उसने अपनी साली के कत्ल को छोड़कर चौदह कत्ल किए और उसने कत्ल करने की डेट, मरने वाली लड़कियों, महिलाओं का हुलिया और कत्ल करने का तरीका भी बताया। इसके साथ ही वो ये भी जानता था कि अब उसका कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि पुलिस के पास उसके खिलाफ एक्शन लेने का जो टाइम था वो साल 2009 तक था, जो कि पूरा हो चुका था। इसके अलावा ली ने यह भी बताया कि उसने कुल 30 रेप या अटेम्प्ट टू रेप किए। ली ने जो अपराध किए उसके पीछे उसने जो कहानी बताई उसके अनुसार वो आर्मी में काम नहीं करना चाहता था, लेकिन कंपल्सरी था, इसलिए उसे करना पड़ा और वहाँ उसके साथ अच्छा व्यवहार भी नहीं किया जाता था, इसलिए वो फ्रस्ट्रेशन में था। जब वहाँ से निकला तो उसने अपने आप को ताकतवर प्रूफ करने के लिए इन घटनाओं को अंजाम दिया। इसके बाद ली का कन्फेशन जैसे ही सबके सामने आया, पुलिस ने जिस व्यक्ति को इन सीरियल किलिंग के आरोप में पकड़ा वो व्यक्ति अदालत में पहुँच गया। ली ने अपने सारे गुनाह है भरी अदालत में स्वीकार किए। तो उस समय के जितने भी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर थे जिन्होंने दूसरे व्यक्ति को दोषी साबित करके सजा दिलाई, अदालत ने उन सभी पुलिस अफसरों को बर्खास्त करके जेल भेजने का आदेश दिया गया, लेकिन ली बाकी तमाम मामलों में कानूनी पेचीदगियों का फ़ायदा उठाकर बच गया। तो ये थी एक सीरियल किलर और मानसिक रूप से कमज़ोर आदमी की कहानी जिसने अपने आप को ताकतवर साबित करने के लिए महिलाओं पर जुल्म किए, अत्याचार किए, लेकिन इस पूरे मामले में कानून का जो रवैया रहा उस पर अगर आप कुछ कहना चाहें तो कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।